हुई चीज़ें हैं उनको बेचने का काम कर रहे हैं, ना कि देश को बनाने का काम कर रहे हैं।
अपोजिशन पार्टीज़ हैं, ये प्रोपोगंडा करती हैं हमारे खिलाफ। क्या आप प्रोपोगंडा करते हो? अगर डेवलपमेंट हो रही है तो आप क्यों सड़कों पे नज़र आते हो? कारण क्या है? कांग्रेस आज भी उसी वीआईपी ट्रीटमेंट में है जैसे पहले थी, क्योंकि कांग्रेस को आज भी जो है अपोजिशन करने नहीं आ रही है। Opposition is stronger than ruling party, ये चीज़ आपको माननी पड़ेगी। और कांग्रेस जो है वो जैसे अपोजिशन करनी चाहिए वैसे अपोजिशन नहीं कर पा रही है। ये मैंने आपके ही एक डीडीसी मेंबर से भी मैंने ये सवाल किया था और उनसे मेरे को उम्मीदा जो है जवाब नहीं मिला था। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप जो अपोजिशन करनी चाहिए थी वो अपोजिशन हो पा रही है आपसे? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं Enquirer Today और मैं हूं आपका अपना मेज़बान मुजम्मिल भट्ट। नाजरीन, जैसे जैसे इलेक्शन पास आ रही हैं, सियासी गतिविधियां जो हैं वो तेज़ हो गई हैं, रफ्तार पकड़ ली है। वैसे ही जो मरकज़ी सरकार है बीजेपी, उनका ये कहना है कि जम्मू कश्मीर में after the abrogation of Article 370 and 35A, Jammu Kashmir में जो है वो तरक्की तरक्की की नदियां बही हैं। आपने बखूबी सुना, कई इंटरव्यूज़ में उन्होंने कहा कि यहाँ पे आतंकवाद था, आतंकवाद को ख़त्म किया गया, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट हो रही है और कुछ भी नहीं हो रहा है। अगर जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट हो रही है तो युवा क्यों नाराज़ है? क्यों अपोजिशन की पार्टियां जो हैं वो सड़कों पे नज़र आती हैं? जब भी कोई बिल पास होता है उस बिल के मुखलिफ में, उसके अगेंस्ट में खड़े होकर जो है वहाँ पे प्रोटेस्ट किया जाता है। वैसे ही आज मेरे साथ बातचीत करने में Aijaz Choudhary साहब जुड़े हैं यहाँ पे, जो कि स्टेट वाइस प्रेसिडेंट है इंडियन नेशनल यूथ कांग्रेस के। एजाज जी, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका, आपकी टीम का।
एजाज जी, मैं आपसे ये चीज़ समझने की कोशिश करूँगा, अगर डेवलपमेंट हो रही है तो आप क्यों सड़कों पे नज़र आते हो, कारण क्या है?
देखो, जिस तरह से आपने शुरू में कहा कि भारतीय जनता पार्टी और उन लोगों ने कहा कि धारा तीन सौ सत्तर पैंतीस के हटने के बाद यहाँ दूध की नदियाँ बह गई हैं, यहाँ बहुत डेवलपमेंट हो गई है, जम्मू कश्मीर जो है चांद पे पहुँच चुका है, इतनी डेवलपमेंट हो गई है। तो मैं आपसे ही पूछता हूँ, आप पत्रकारिता करते हो, आप दिन भर अलग अलग रीजन के अंदर जाते हो, आपको कितनी डेवलपमेंट दिख रही है तीन सौ सत्तर हटने के बाद, पैंतीस ए के हटने के बाद, वो आप बताएं, या सुनने वाले दर्शक जो जिन्हें सुन रहे हैं, आपके व्यूवर्स जो हैं वो भी बताएंगे कि कितनी डेवलपमेंट हुई है। मतलब इस वक्त अगर देखा जाए तीन सौ सत्तर जब इन्होंने तोड़ा, उसका पैंतीस, फिर उसके साथ साथ जो हमारी रियासत छीन ली, जो महाराजा जी के टाइम की इतनी बड़ी रियासत, जब हिंदुस्तान की आज़ादी के टाइम गिनी चुनी रियासतें थी, उस वक्त हमारी रियासत का भी एक बहुत बड़ा नाम था। पुरानी रियासत जो महाराजा जी के टाइम की रियासत, उस रियासत को इन्होंने तोड़ के यूनियन टेरिटरी बना दी और इसके अंदर से तोड़ के हमारा एक पार्ट लद्दाख को अलग कर दिया। मतलब एक इंसान के जिस्म से एक पार्ट काट के उसको अलग कर लिया।
तो वो एक ज़ख्मी हालत में जम्मू कश्मीर इस वक्त है। और उसके साथ जो डेवलपमेंट की मुद्दे की बात आई, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होके, हाउस के अंदर खड़े होके हमारे गृह मंत्री जी कहते हैं कि 300 हटने के बाद, यूनियन टेरिटरी बनाने के बाद वहाँ आतंकवादी हमले जो हैं वो बंद हो जाएंगे, आतंकवादी गतियाँ, गतिविधि जो हो रही हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। और आपको रिसेंटली बताता हूँ मैं, पिछले 2019 के आंकड़ों को या 20 के आंकड़ों की ना, आपको 21 के आंकड़े बता देता हूँ, अभी लास्ट इसी मंथ के बता देते हैं। आप रजौरी के अंदर देख लीजिए, थन्ना मंडी के अंदर दो बार अटैक हो चुका है। कश्मीर के अंदर कोई दिन खाली नहीं है जिस दिन आतंकवादी हमले हो रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी के वर्कर के घर के अंदर अटैक होता है, ग्रेनेड अटैक, और बच्चा की जान जाती है वहाँ रजौरी में। उसके पहले हमारे कांग्रेस के एक बड़े सीनियर हमारे सरपंच जी अजय पंडता जी, उन्होंने कई बार एजेंसीज और गवर्नमेंट को कहा कि भाई मुझे थ्रेट्स है मिलिटेंट की, मुझे सिक्योरिटी दी जाए, तो गवर्नमेंट ने नहीं दी सिक्योरिटी, उसको भी जान देनी पड़ी, वो शहादत ली उन्होंने, शहीद हुए। तो यहाँ कहाँ पे डेवलपमेंट के बात जो कर रही है भारतीय जनता पार्टी, क्यों नहीं युवा रोड पे आएगा? आप 19 के बाद अभी तक देख लो कितनी एडवर्टाइजमेंट हुई है और कितनी युवाओं को जॉब मिली है, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर देखो, चाहे प्राइवेट सेक्टर देख लो, चाहे जम्मू की बात कर लो, चाहे कश्मीर की। सिर्फ अगर सिर्फ जम्मू वालों को मिल रहा है इस वक्त, वो टोल तोहफे में मिलते जा रहा है सुबह शाम। पहले टोल एक लखन अपना सरोर में लगा था, उसके बाद नगरोटा लग गया, नगरोटा के बाद आपका नाशरी टनल पे लग गया, नाशरी टनल के बाद अब आपको बनिहाल भी लग गया है, एक और तोहफा मिल गया। और बनिहाल आप लखनपुर से शुरू करो और बनिहाल तक जो हमारा जम्मू का पूरा एक स्ट्रेच है, पूरा जम्मू प्रोविंस का, उसके अंदर जम्मू कश्मीर को गिफ्ट दिए हैं टोल के प्रसाद। ये डेवलपमेंट हुई है ना, तो इसमें क्या रोज़गार मिली है या रोज़गार छीनी गई है? और जो एक गरीब लोग था, एक आम दिहाड़ीदार, एक ड्राइवर पेशा वाला जो अपनी गाड़ी दिन भर चला के अपने बाल बच्चे का पेट पालता था, आज वो हर 30-40 किलोमीटर के अंदर टोल भर रहा है। 250-300 रुपया वो टोल दे रहा है, 500 रुपया दे रहा है सुबह से लेकर शाम तक। तो ये कहाँ डेवलपमेंट हुई जम्मू की? इसी तरह बिजली की बात कर लीजिए, बिजली प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं ये। ये तो पूरे देश की जो बनाई हुई चीज़ें हैं उनको बेचने का काम कर रहे हैं, ना कि देश को बनाने का काम कर रहे हैं। कभी कल ही रिसेंटली कुछ दिन पहले हमारे लीडर, पूरे देश के नेता राहुल गांधी जी ने अभी आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन्होंने जो भी पुरानी जो कहते थे कांग्रेस ने 70 साल में कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, वही 70 साल की चीज़ें बनाई हुई वो कांग्रेस ने और जो हिंदुस्तान की लोगों ने, जो हमारे बुजुर्गों ने, हमारे पूर्वजों ने मिल के इस देश को खड़ा करने में एक इमारत बनाई थी, उस इमारत, उस पूरे एक गुलदस्ता को, उसको बेचने का काम इस वक्त भारतीय जनता पार्टी और उन्होंने वो शुरू कर लिया है। जैसे एयरपोर्ट बेच दिए हैं, रेलवे स्टेशन और रेलवे बेच दी हैं, ट्रेनें जो हैं वो बेच दी हैं, और इसी तरह आने वाले समय में जैसे स्टेडियम थे वो बेच दिए हैं। आने वाले समय में पूरे देश का जो निज़ाम जो पिछले 70 साल का था गवर्नमेंट का, जहाँ पे एक विश्वास रहता था एक आदमी को अपनी रोज़गार का, एक श्योरेंस रहती थी कि भाई मैं वहाँ पे अगर रेलवे में काम कर रहा हूँ तो उसके भविष्य के लिए उसको सुरक्षित रहता था, उसकी फैमिली के लिए रहता था। तो आज वो भी रेलवे ख़त्म हो गया।
लेकिन एजाज जी, मरकज़ी सरकार का ये कहना है कि ये जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं ये प्रोपोगंडा करती हैं हमारे खिलाफ, क्या आप प्रोपोगंडा करते हो?
मैंने आपको जितनी आइटम गिनी है इसमें मैं पॉलिटिक्स से हट के एक आम नागरिक जम्मू कश्मीर का होते हुए जितनी चीज़ें मैंने गिनवाई हैं, क्या इसमें अपोजिशन वाले या जो भी एक आम नागरिक या सोशल एक्टिविस्ट भी आवाज़ उठाता है, क्या वो गलत आवाज़ उठा रहा है? क्या अगर आप देश की चीज़ संपत्ति को आप बेचने जा रहे हैं तो उसके लिए कोई आवाज़ उठाएगा? वो तो एक आम हो गया है, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कोई भी आवाज़ उठाएगा, वो चाहे ए हो चाहे बी हो, कोई भी पार्टी हो, चाहे सोशल एक्टिविस्ट हो, जो भी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आवाज़ उठाता है वो देशद्रोही हो जाता है, वो आतंकवादी हो जाता है, वो टेररिस्ट हो जाता है।
ऐसा क्यों? ऐसा क्यों?
वो इसलिए क्योंकि वो सुनना पसंद नहीं करते। आप अभी देखो महाराष्ट्र के अंदर अगर नारायण राणे को अरेस्ट किया, उसने गलत बोला, उसको अरेस्ट किया, पूरी भारतीय जनता पार्टी टूट के पड़ गई कि डेमोक्रेसी खतरे में है। तो जो लगातार आप डेमोक्रेसी को जो जजेस से या सुप्रीम कोर्ट के जजेस को या अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन को अलग अलग जगहों पे आपने इस्तेमाल करके उन लोगों को किया कि तब आपको जो इलेक्शन को खासकर इन्होंने इस्तेमाल किया, तब डेमोक्रेसी खतरे में नहीं थी। क्या जो बिहार के इलेक्शन हुए, बाकी स्टेटों में इलेक्शन हुए, जैसे ये सरकारें बनी हुई चुनी सरकारों को तोड़ के उनको खरीद के सरकारें तोड़ते रहे, तो तब डेमोक्रेसी खतरे में नहीं थी। कल इनका एक मंत्री अरेस्ट हो गया, गलत बयान देंगे तो लोग एफआईआर करेंगे, तो एफआईआर पे जब अरेस्ट हुआ तो वो तो नेचुरली जब किसी पे एफआईआर है तो उसको वहाँ पेश होना पड़ेगा ना, छुप कब तक छुपेगा? तो जब उसको पकड़ के पुलिस ले जाएगी तो तब डेमोक्रेसी खतरे में होगी। इसी तरह कोई और ना भारतीय जनता पार्टी कुछ भी बोलेगी तब कुछ नहीं। जब भारतीय जनता पार्टी सिलेंडर गैस सर पे उठा के तीन सौ रुपये साढ़े तीन सौ रुपये तब पूरे शहर में घूमते थे। जब प्याज दस रुपये के जी थे, आठ रुपये से दस हुआ तो तब पूरे शहर में वो उसकी मालाएं पहन के तो बाजार में घूमते थे, तो तब वो उसको क्या बोलेंगे? आज वही चीज़ें, सिलेंडर आपका नौ सौ पहुंच गया, अगर उसके लिए कोई भी आवाज़ उठा रहा है, चाहे कांग्रेस उठा रही है, चाहे अपोजिशन की बाकी पार्टियां आवाज़ उठा रही हैं, तो वो क्या देशद्रोही हैं?
लेकिन एजाज जी, एक चीज़ आपको ये भी मानने पड़ेगी कि कांग्रेस आज भी उसी वीआईपी ट्रीटमेंट में है जैसे पहले थी, क्योंकि कांग्रेस को आज भी जो है अपोजिशन करने नहीं आ रही है। Opposition is stronger than ruling party, ये चीज़ आपको माननी पड़ेगी। और कांग्रेस जो है वो जैसी अपोजिशन करनी चाहिए वैसे अपोजिशन नहीं कर पा रही है। ये मैंने आपके ही एक डीडीसी मेंबर से भी मैंने ये सवाल किया था और उनसे मेरे को उम्मीदा जो है जवाब नहीं मिला था। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप जो अपोजिशन करनी चाहिए थी वो अपोजिशन हो पा रही है आपसे?
बिल्कुल हो पा रही है। चाहे मैं अपने युवा कांग्रेस के संगठन की बात करूं, चाहे सीनियर कांग्रेस की बात करूं, आप कोई दिन भी देख लो, जम्मू हो चाहे कश्मीर के अंदर हो, एक्टिविटी चाहे प्रोटेस्ट लेके आम जनता के कोई भी इश्यूज हैं उसको लेके सुबह शाम रोड पे हों, एडमिनिस्ट्रेशन के पास होते हैं पहुंचे हुए। अब ठीक है, इस वक्त कहीं ऐसे चैनल हैं जो दिखाना नहीं पसंद करते, आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, श्रीनगर के अंदर राहुल गांधी जी आए, वो खीर भवानी गए, हज़रत बल गए, वहाँ उससे बाद उन्होंने आके पार्टी का कन्वेंशन थी, वो प्रोग्राम अटेंड किया। उस दिन के आप जितने भी पोर्टल कश्मीर के देखो, जिनकी रीच उस टाइम एक एक लाख तक पहुंचती थी, उनके कम से कम तीस तीस चालीस चालीस हज़ार व्यू नॉर्मल पोर्टल के जो थे, उनके उस दिन के दो दो व्यू, चार चार व्यू, दस दस व्यू, एकदम रीच बंद कर दी। उस दिन पूरा दिन उन्होंने बंद करके रखा, इसलिए कि इनको कोई सुने ना, कहीं इनकी आवाज़ लोगों तक ना पहुंच जाए। ये तो डर रहे ना, डर के कारण से इन्होंने उस चीज़ को दबाने की कोशिश की। तो
डर डर किस चीज़ का? मतलब कि देखो, एक तो वो रूलिंग पार्टी में है, उनके साथ अवाम है। अगर आप अपोजिशन में हो तो आपके साथ भी कोई ना कोई बैक में होगा, तभी आप अपोजिशन में जो है सड़कों पे नज़र आते हो ना। फिर डर किस बात का?
डर इसी बात का है कि आज लोगों के साथ गलत हो रहा है, तो वही आवाज़ लोगों तक पहुंचाने या समझाने या लोगों को बताने का काम कर रहे हैं। वही जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि अगर महंगाई हो रही है तो उसकी आवाज़ लोगों तक पहुंच रही है, वही डर है कि लोगों को मत बताया जाए, लोगों को ये धर्म की राजनीति में बांटना चाहते हैं, उसी चीज़ में लोगों को बांट के रखते हैं ताकि उसी चीज़ में लोग बटे रहें। सच्चाई जो है, जो महंगाई जो अरूज पे पहुंच गई है, चाहे तेल की कीमतें देखो, चाहे डीजल पेट्रोल देख, दोनों चीज़ें देख लो, चाहे कच्चा तेल आज कहाँ पहुंच गया और डीजल पेट्रोल का रेट कहाँ पे है, सरसों का तेल देख लो कहाँ पे है, रसोई गैस, ये चीज़ें देखो, सब्जी देख लो, घरेलू आइटम जितनी चीज़ें देख लो, वो इस वक्त आसमान छू रही हैं। वही चीज़ें जब कोई आवाज़ लेके सामने पहुंचता है, आवाम को बताना चाहता है कि भाई ये आपके साथ गलत हो रहा है, ये गलत कर रहे हैं, उसी चीज़ को छुपाने के लिए ये काम कर रहे हैं। इसीलिए डरते हैं कि ये चीज़ें पब्लिक तक ना पहुंचे।
मरकज़ी सरकार से मैंने ये सवाल किया था कि महंगाई जो है वो चरम सीमा पे पहुंच चुकी है, तो लेकिन पलट के जवाब ये आया कि कोरोना काल की वजह से जो है कुछ चीज़ें महंगी हुई हैं, ये एक नेचुरल डिज़ास्टर है, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है।
ये कोई नेचुरल डिज़ास्टर नहीं है, सरासर इन्होंने लोगों के साथ, इस अवाम, भारत की अवाम के साथ इन्होंने धोखा किया। जब कच्चे तेल की कीमतें बिल्कुल माइनस में चली गई, शून्य में चली गई, तो तब भी इनका तेल प्राइस जो था अस्सी रुपये, तब क्यों नहीं इन्होंने नीचे तेल कम किए प्राइस? और आज क्या है मार्केट प्राइस? तो यहाँ क्या कोरोना से क्या लेना, जब सारे मुल्कों ने अपनी सारी चीज़ों को रेट कम कर दिए, क्योंकि रेट कम किए, क्योंकि सब देखो, एक आम जो गरीब आदमी था जो दिन को पचास सौ दो सौ रुपया कमा के अपने घर में जाके बाल बच्चे को पालता था, वो जब कोरोना काल हुआ उसका काम तो बंद हो गया ना। उसके लिए भारत, भारत की सरकार ने क्या किया, और उल्टा क्या हुआ कि देश के लोगों ने प्रधानमंत्री केयर फंड में खूब सारा पैसा भर दिया। आप जैसे नौजवानों ने भी जब देखा कि भाई देश की हालात ऐसी हैं, तो आप जैसे नौजवानों ने भी लाखों में पैसा डोनेट कर दिया। बड़े लोगों को तो उन्होंने अरबों में, मिलियन में लोगों ने पैसा किया, फॉरेन से लोगों ने पैसा डाल दिया, बट उस पैसे का भी हिसाब कहीं सामने नहीं आया, वो जनता तक नहीं पहुंचा। आप जब मार्केट रेट सब सारे मुल्कों ने अपने लोगों को सहूलत दी, वहाँ रिलीफ दिया लोगों को, तो हमारी सरकार ने क्या दिया? कुछ नहीं दिया।
बिल्कुल दुरुस्त बात है।
तो फिर जब आप कुछ लोगों को देंगे भी नहीं, और फिर जब कोई आवाज़ भी उठाएगा उसकी आवाज़ को भी दबाएंगे और फिर बोलेंगे ये गलत कर रहे हैं, और फिर वो बोलेंगे ये ने, ने, नेचर का मसला जी, हमारे हाथ में नहीं है, ये ऊपर से आया था जी, तूफान आ गया, बीमारी आ गई, हम इसलिए नहीं कर पाए। तो भाई बाकी मुल्कों में तो हुआ, हमसे ज़्यादा तो काफ़ी सारे मुल्कों में भी नुकसान हुए, वहाँ ज़्यादा कैजुअलिटी हुई, ज़्यादा लोगों का असर पड़ा।
दुरुस्त बात है, दुरुस्त बात है।
तो वहाँ फिर आज वो मुल्क फिर वापस उनकी, हमारी जीडीपी की आज हालत क्या है? हम तो कहाँ मनमोहन सिंह जी के टाइम में आठ से लेके वापस इन्होंने माइनस में लेके छोड़ दी है जीडीपी। तो आज वही चीज़ें कि जब रोज़गार देने की इन्होंने बात की थी कि हर साल हम दो करोड़ नौकरियां देंगे, सात साल में चौदह करोड़ नौकरियां बन गई, उल्टी चौदह क्या चौदह करोड़ से डबल लोगों की नौकरियां चली गई हैं। उसमें लोगों को, इनको गरीबों को रिलीफ देना चाहिए था। रिलीफ पैकेज राहुल जी ने, पी चिदम्बरम जी ने, मनमोहन सिंह जी ने, इन सब ने इसको सलाह दी मनमो अपने जो सरकार मौजूदा है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भाई आप ऐसा एक नया स्कीम है, आप कम से कम गरीब लोग जो हैं, दिहाड़ीदार हैं, जो भी एक क्राइटेरिया बना के उनके खाते में आप ये रूटीन का पाँच हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये मंथली आप डालें इनको, जो हम कर सकते थे वो रूटीन रोटेट होना था, मार्केट में जाना था पैसा, फिर से वापस हमारी जीडीपी का ग्रोथ जो था बढ़ना था। इन्होंने उस चीज़ को नकारा, नहीं किया। फिर इन्होंने बोला लोगों तक रिलीफ का राशन पहुंचाएं, इन्होंने वो भी नहीं पहुंचाया। आज ये पाँच पाँच किलो के आटे पहुंचा के बड़ी बड़ी होर्डिंग लग गई जम्मू के अंदर भी, देखो आप उधमपुर में देखो, कश्मीर में भी मैं गया था पिछले दिनों, वहाँ भी मोदी जी की होर्डिंग लगी, बहुत बहुत धन्यवाद जी, पाँच किलो आटा राशन दे रहे हैं आप फ्री। भाई हम तो पैंतीस किलो देते थे ना, हम तो बिना उसके हट के हम पैंतीस किलो दे, आज आप पाँच किलो आटा देके और बड़ी बड़ी ये जम्मू आप निकली यहाँ पे हाईवे पे देखें, हर जगह होर्डिंग मिलेंगे पाँच किलो आटा की जनाब, यहाँ जम्मू के नेताओं के साथ फोटो लगा के मोदी जी का धन्यवाद जी, पाँच किलो आटा पहुँचा दिया लोगों को। भाई पाँच किलो आटे से क्या होगा, जहाँ आ पहले हमारी सरकारें एक जो बीपीएल थे, एपीएल थे, उनका अलग अलग क्राइटेरिया के हिसाब से पैंतीस किलो राशन देते थे। आज इन्होंने चीनी बंद कर दी स्टोर पे, आज इन्होंने केरोसिन बंद कर दिया, आज ये लोगों को जो पहले अनाज आता था वो कम कर दिया।
तो इन्होंने दिया तो दिया क्या लोगों को? कुछ नहीं, सिर्फ बांटा है लोगों को।
दुरुस्त बात है।
अगर इन्होंने कोई काम किया है जम्मू कश्मीर का, पूरे देश के अंदर, वो सिर्फ लोगों को आपस में बांटने का काम किया है। जो प्यार मोहब्बत थी उसको इन्होंने तोड़ने का, जो गुलदस्ता था उस गुलदस्ते को तोड़ने और बांटने का काम किया है भारतीय जनता पार्टी ने।
बहुत बहुत शुक्रिया एजाज भाई। तो सुना आपने नाजरीन, तफसीलन से बात हुई। जो मरकज़ी सरकार दावे करती है कि अपोजिशन जो है प्रोपोगंडा करती है, तो ये बखूबी आप भी जानते हैं कि प्रोपोगंडा कौन करता है। वादे करके उन वादों से मुकर जाना और कहना ये पुरानी पार्टियों का किया धरा है और उनके पाप की घंटी है जो हमारे गले में बन चुकी है, तो ऐसा कहना जो है मरकज़ी सरकार को शोभा नहीं देता, क्योंकि एक ज़िम्मेवार ओहदे पे बैठे हैं और ज़िम्मेवारी से उनको जो है देश चलाना है, इस केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर को चलाना है। आपकी क्या सोच है, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर रखें। आप इसी तरह से बने रहें Enquirer Today के साथ। अल्लाह हाफिज़।